Hello student, this is Prachi, welcome to our channel. आज हम करने वाले हैं अबाउट ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन। तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हम करेंगे दो टाइप की, एक होगी distance Time Graph और एक होगा Velocity Time Graph. तो distance Time Graph में क्या होगा, आपकी वाई एक्सिस पे रहेगा डिस्टेंस और एक्स एक्सिस पे रहेगा time. Similarly velocity time graph में क्या होगा, वाई एक्सिस पे रहेगी Velocity और एक्स एक्सिस पे रहेगा Time. तो सबसे पहले हम बात करते हैं distance Time Graph की और इसके डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की। तो ये मैंने वाई एक्सिस पे ड्रॉ कर लिया डिस्टेंस और एक्स एक्सिस पे ड्रॉ कर लिया मैंने Time. तो मान लेते हैं Time जो है वो पहले टेन सेकेंड्स हैं, twenty seconds, thirty, forty and so on. Similarly अगर मैं डिस्टेंस का भी ऐसे मान लेती हूँ, टेन मीटर मीटर्स में है और ये सेकेंड्स में है, ten metre, twenty metre, thirty metre, forty metre etcetera. तो अब यहाँ पर मैं चेक करती हूँ कि अगर कोई ऑब्जेक्ट पहले थर्टी मीटर चला हुआ है तो वो टेन सेकेंड्स के बाद भी, यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक टेन सेकेंड्स के बाद भी वो थर्टी मीटर पर ही है, ट्वेंटी सेकेंड्स के बाद भी वो थर्टी मीटर पर ही है, थर्टी के बाद भी थर्टी मीटर पर है और फोर्टी सेकेंड्स के बाद भी वो थर्टी मीटर पर ही है। अगर मैं इसकी लाइन ड्रॉ करूं तो क्या आ रही है आपके पास, a line parallel to X axis या फिर Time एक्सिस। तो ये है आपका distance Time Graph जिसके अंदर एक लाइन पैरेलल आ रही है आपकी एक्स एक्सिस या Time एक्सिस पे। तो यहाँ से आपको क्या पता चल रहा है कि ऑब्जेक्ट पहले जो थर्टी मीटर चला हुआ है वो दस सेकेंड के बाद भी थर्टी मीटर पे रही है, ट्वेंटी के बाद भी थर्टी मीटर पे, यानी कि वो आगे बढ़ नहीं रहा। अगर वो बढ़ नहीं रहा है तो that means जो आपका ऑब्जेक्ट है वो कहाँ है, एट रेस्ट। तो ऑब्जेक्ट इज एट रेस्ट। तो ये आपका फर्स्ट ग्राफ हुआ। तो ऐसे ही मैं एक नेक्स्ट इसका केस हम डिस्कस करने वाले हैं। फिर से ही मैं यहाँ पे वाई एक्सिस पे डिस्टेंस ड्रॉ करूँगी और एक्स एक्सिस पे Time ड्रॉ करूँगी। तो यहाँ पर अब मैंने ड्रॉ कर लिया डिस्टेंस और यहाँ ड्रॉ कर लिया Time. तो अब अगर मैं मानती हूँ सेम कि Time जो है वही पहले ten seconds, twenty, thirty, forty, fifty. Similarly अगर मैं डिस्टेंस भी यही मान लेती हूँ कि टेन मीटर का डिस्टेंस है, फिर ट्वेंटी मीटर का डिस्टेंस है, फिर थर्टी का है, forty and fifty and so on. तो अग, अब अगर कोई एक ऑब्जेक्ट जो है वो यहाँ से स्टार्ट करता है, यहाँ से मतलब क्या है, ज़ीरो पॉइंट से, ज़ीरो पॉइंट मतलब कि रेस्ट पॉइंट से, और टाइम भी वहाँ पर था ज़ीरो सेकेंड्स, तो रेस्ट से स्टार्ट हो रहा है और टेन सेकेंड्स के बाद, ये सेकेंड्स चल रहे हैं, ये मीटर चल रहे हैं, टेन सेकेंड्स के बाद वो टेन मीटर कवर कर लेता है। तो after ten seconds, ten, ten seconds ten metre उसने कवर कर लिया। तो ये आ गया फर्स्ट पॉइंट। उसके बाद उसने नेक्स्ट टेन सेकेंड्स में, नेक्स्ट, नेक्स्ट टेन सेकेंड्स में उसने नेक्स्ट टेन मीटर कवर कर लिया, यानी कि टोटल ट्वेंटी, अ, सेकेंड्स में ट्वेंटी मीटर कवर कर लिया। उसके बाद नेक्स्ट टेन में, नेक्स्ट टेन यानी कि नेक्स्ट मतलब कि थर्टी सेकेंड्स में उसने थर्टी मीटर कवर कर लिया। फिर सिमिलरली फोर्टी सेकेंड्स में फोर्टी मीटर कवर कर लिया। सिमिलरली फिफ्टी सेकेंड्स में फिफ्टी मीटर कवर कर लिया। अब अगर मैं इन पॉइंट्स, ये जो मेरे पॉइंट्स आए हैं, अगर मैं इनको ज्वाइन करती हूँ तो क्या बनेगा, ये स्ट्रेट लाइन। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो टाइम है वो भी टेन टेन सेकेंड्स के इंटरवल पर है और जो distance है वो भी ten ten seconds, ten ten metre के इंटरवल पर है। तो यानी कि यहाँ से आपको पता चल रहा है ये कौन सा motion हुआ, ये हुआ uniform motion. When object covers equal distance in equal interval of time, the motion is said to be uniform motion. तो अब इसका हम थर्ड टाइप करते हैं। तो अब मैंने थर्ड केस के लिए भी सेम distance और टाइम एक्सिस ड्रॉ कर ली है, सेम उसका टाइम इंटरवल भी सेट कर लिया है सेकंड्स के अकॉर्डिंग और distance भी वही मैंने सेट कर लिया है। तो अब अगर एक ऐसा केस देखा जाए कि पहले टेन सेकेंड्स में वो टेन मीटर कवर कर रहे थे, तो ये हो गया फर्स्ट पॉइंट। फिर अगर नेक्स्ट टेन सेकेंड्स में मान लो उन्होंने ट्वेंटी नहीं गए, उन्होंने कुछ फिफ्टीन सेकेंड्स कवर कर लिए। उसके बाद थर्टी में, नेक्स्ट थर्टी में उन्होंने फिफ्टीन की बजाय अब उन्होंने एटीन कवर कर लिए। अब देखा जाए तो ये फोर्टी, फोर्टी में उन्होंने मान लो ट्वेंटी फाइव कवर कर लिए और अब उन्होंने क्या किया, नेक्स्ट फिफ्टी में क्या किया, उन्होंने फोर्टी कवर कर लिए सीधा।
तो नेक्स्ट 60 में 50 छोड़कर सीधा स्किप करके 60 कवर कर लिए। और अगर मैं अब इसको ड्रॉ करती हूँ तो क्या आएगा मेरे पास, इन पॉइंट्स को मैंने जब ज्वाइन किया तो मेरे पास आया कर्व्ड लाइन, इसे हम बोलेंगे कर्व्ड लाइन या कर्व्ड पाथ, और ये थी आप लोगों की स्ट्रेट लाइन। तो जो कर्व्ड पाथ है इसका मतलब क्या है कि इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में अनइक्वल डिस्टेंस कवर किया है। तो अगर आप डेफिनेशन पे जाएं तो ये कौन सा motion होता है, ये होता है नॉन यूनिफॉर्म motion. तो ये नॉन यूनिफॉर्म motion आपका शो करता है curved path on graph. Uniform motion जो होता है वो स्ट्रेट लाइन रिप्रेजेंट करती है उसको, और line parallel to time axis और एक्स एक्सिस वो शो करता है कि वो जो ऑब्जेक्ट है वो आपका रेस्ट पे है। बट फॉर दीज आपको ये ध्यान देना है कि जो वाई एक्सिस पर डिस्टेंस होगा और एक्स एक्सिस पर टाइम होगा, जबकि सेम अगर हम यही ड्रॉ करते हैं यहाँ पर Velocity और यहाँ पर टाइम लेकर, तो इन तीनों का मतलब डिफरेंट आ जाएगा। वो अब हम स्टार्ट करने वाले हैं। अब हम डिस्कस करेंगे velocity time graph, उसमें हम यहाँ पे Velocity लेंगे और यहाँ पर टाइम लेंगे। तो स्टार्ट करते हैं उसको। तो अब मैंने ड्रॉ कर ली है यहाँ पर Velocity, Time और साथ में इनके इंटरवल्स भी सेट कर दिए हैं जैसे distance टाइम में किए थे। तो अब यहाँ पर हम शेप्स, अ, डिस्कस करते हैं। क्या होता है कि जैसे फर्स्ट केस में था distance टाइम में कि यहाँ पर ही एक पैरेलल आ रही थी लाइन एक्सिस की, अगर मैं यहाँ पर भी पैरेलल ड्रॉ कर देती हूँ एक, तो इसका क्या मतलब हुआ, यानी कि ये पॉइंट यहाँ पे आ रहा है, नेक्स्ट यहाँ, थर्ड यहाँ। तो अब अगर आपको पेपर में ये ऐसे ग्राफ दिया जाता है और आपसे पूछा जाता है इसका क्या मतलब है, अगर हम इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस देखें इसका क्या मतलब है कि टाइम चलता जा रहा है, 10 सेकंड के बाद, 20 सेकंड के बाद, 30 सेकंड के बाद, 40 के बाद, Velocity जो है, यहाँ पर Velocity की बात हो रही है, Velocity जो है वो कितने पे चल रही है, 30 मीटर पर सेकंड पर ही चल रही है, यानी कि जो उसकी Velocity है ना वो कम हो रही है ना वो बढ़ रही है। तो जो Velocity है वो कांस्टेंट है। जब कांस्टेंट Velocity से टाइम इंटरवल सेम है वो चली जा रहा है, तो उस टाइप की motion को हम बोलेंगे यूनिफॉर्म motion. यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देने वाली है, अगर जैसे हमने रिसेंट अभी बात करी है, अगर हमें distance time graph दिया गया है और आपकी जो लाइन है स्ट्रेट लाइन इस तरह से आ रही है तो वो आपका यूनिफॉर्म Motion है बिकॉज यहाँ पर distance और Time है। जबकि अगर आप लोगों को यहाँ Velocity और Time दिया गया है, अगर उसकी बात की जाए तब आप लोगों की जो line parallel to Time axis होगी वो आप लोगों की क्या होगी, यूनिफॉर्म Motion होगा। नेक्स्ट अगर हम डिस्कस करें तो नेक्स्ट में आता है आपके पास Velocity और Time। अब अगर हम बात करते हैं कि 10 सेकेंड्स में उन्होंने कवर किया 10 मीटर पर सेकेंड Velocity से वो चल रहे थे। फिर नेक्स्ट 10 सेकेंड्स में उनकी Velocity बढ़ गई और 20 मीटर पर सेकेंड होगी। फिर नेक्स्ट 10 सेकेंड्स में वो Velocity बढ़कर कितनी हो गई, 30 metre per second and so on. अगर हम इसको ऐसे ही ड्रॉ करें, स्ट्रेट लाइन ड्रॉ होगी, तो अब ये जो स्ट्रेट लाइन है किस ग्राफ पर, Velocity Time Graph पर। अगर सेम स्ट्रेट लाइन आप लोगों की distance Time Graph पर थी तो वो यूनिफॉर्म Motion था। अब ये स्ट्रेट लाइन जो है Velocity Time Graph पर है तो इसे हम बोलेंगे यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड Motion. यहाँ पर एक्सेलरेशन क्यों इंट्रोड्यूस की गई है? एक्सेलरेशन क्या होता है? Change in Velocity per unit Time. तो यहाँ पर Velocity चेंज हो रही है Time के अकॉर्डिंग, बट इक्वल इंटरवल में आपका Time है और इक्वल ही आप लोगों की Velocity चेंज हो रही है। तो equal Velocity in equal interval of Time, तो वो होगी स्ट्रेट लाइन और वो हो गया आप लोगों का यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड Motion, या हम बोलते हैं यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन ग्राफ। तो अब अगर हम सेम बात करते हैं यहाँ पर, जैसे हमने यहाँ पर डिस्कस किया, ऐसे अगर कर्व्ड लाइन आती है, कर्व्ड, तो वो क्या था, नॉन यूनिफॉर्म Motion था। और अगर सेम कर्व्ड लाइन मैं यहाँ पर ड्रॉ कर दूँ, सेम कर्व्ड लाइन ऐसे ड्रॉ कर दूँ, तो ये हो जाएगा आप लोगों का नॉन यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड Motion. तो यानी कि एक्सेलरेशन जो, एक्सेलरेशन जो हो रही है वो नॉन यूनिफॉर्मली है। यानी कि अगर मैं इसको प्लॉट करती हूँ तो क्या आएगा कि 10 सेकेंड्स में वो कितना चला, सेवन एट पर मीटर पर सेकेंड के अकॉर्डिंग चल रहा था। फिर 20 सेकेंड्स में जाके उसकी स्पीड हो गई कितनी, अ, 10 मीटर पर सेकेंड। फिर 30 में जाकर अगर मैं उसको चेक करूँ तो कितना बन रहा है, ये नियर अबाउट 12 बन रहा है। 40 में अगर हम चेक करें तो वो नियर अबाउट कितना बन रहा है, 18 बन रहा है। ऐसे ही अगर मैं 50 में चेक करती हूँ तो वो कितना बन रहा है, 28 बन रहा है। तो ये चीज़ें जो पॉइंट्स आ रहे हैं आपके, ये क्या है, प्रॉपर इंटरवल में इंक्रीज़ नहीं हो रहे हैं, कभी कम इंक्रीज़ हो रहे हैं, कभी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहे हैं, तो उस motion को हम बोलेंगे नॉन यूनिफॉर्मली एसेलरेटेड motion. यहाँ पर मैं एक छोटा सा ग्राफ आप लोगों के साथ डिस्कस करना चाहती हूँ। जैसे हमने एसेलरेशन पढ़ी थी वैसे ही हमने रिटार्डेशन भी पढ़ी थी। तो इस टाइप के ग्राफ में, Velocity Time Graph में आप लोगों के पास एक इंपॉर्टेंट ग्राफ आता है जो most of the time paper में पूछ लिया जाता है। उसकी मैं शेप ड्रॉ करूँगी और उसको हम डिस्कस करते हैं अब। तो मैं यहाँ पे आप लोगों से अब बात करेंगे हम एसेलरेशन एंड रिटार्डेशन ग्राफ की। यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ पता होनी चाहिए, जहाँ पर मैं एसेलरेशन की ग्राफ की बात करूँगी तो वहाँ पर आप लोगों ने Velocity Time Graph बनाना है, ना कि distance Time Graph, क्योंकि जो distance Time Graph होता है वो आप लोगों का motion शो करता है और ये जो होता है वो एसेलरेशन शो करता है। तो मैं अब यहाँ पर ड्रॉ करने वाली हूँ Velocity और यहाँ ड्रॉ करने वाली हूँ Time. अब यहाँ पर मैं एक दो शेप ड्रॉ करूँगी और उस शेप्स को हम डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट शेप है ये, नेक्स्ट शेप है ये। तो फर्स्ट शेप की अगर हम बात करें, यहाँ अगर ये यहाँ Time है और यहाँ पर Velocity है, तो आप देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक Time के साथ जो Velocity है वो बढ़ रही है। Time के साथ अगर Velocity बढ़ती है तो उसे हम क्या बोलते हैं, एसेलरेटेड motion. तो यानी कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ए टू बी आपकी शो हो रही है एसेलरेशन। क्यों? क्योंकि वो Time के साथ Velocity भी आपकी इंक्रीज कर रही है। अब अगर हम बात करते हैं बी टू सी पॉइंट की, बी टू सी पॉइंट में अगर आप चेक करें Time बढ़ रहा है बट जो Velocity है, जो एक प्रॉपर Velocity है वो कांस्टेंट है। जब प्रॉपर Velocity आप लोगों की कांस्टेंट है विद रिस्पेक्ट टू Time, तो बी से लेकर सी के motion को हम बोलेंगे यूनिफॉर्म Motion. जैसे अभी हमने आप लोगों से पिछली बार भी डिस्कस किया है, पिछले ग्राफ में Velocity Time Graph में एक सिंपल ड्रॉ करी थी लाइन, तो वो आप लोगों का आ रहा था यूनिफॉर्म Motion. तो अब अगर हम बात करते हैं सी टू डी पॉइंट की, सी टू डी पॉइंट में जो Time है वो तो बढ़ रहा है, लेकिन अब Velocity जो थी, अब Velocity क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। जब Velocity डिक्रीज हो रही है विद रिस्पेक्ट टू Time, तो उस टाइप के हम motion को हम बोलते हैं रिटार्डेड Motion. तो ये शो कर रहा है सी टू डी, आप लोगों को क्या शो कर रहा है, रिटार्डेशन।
तो आप लोगों ने एक ही एक ही ग्राफ पे तीन चीज़ें डिस्क्राइब की हैं, एक एक्सेलरेशन, यूनिफॉर्म Motion और रिटार्डेशन। तो आपको पेपर में कैसे आएगा, आपको ये प्लॉट बना आएगा, शेप बनी आएगी, आपको बताना होगा कि ये चीज़ क्या शो करिए। आप उसको नेमिंग देंगे ए बी सी डी और उसके बाद आप शो करेंगे कि ए टू बी एक्सेलरेशन है या एक्सेलरेटेड Motion है, B to C uniform motion है और सी टू डी में रिटार्डेड Motion है या रिटार्डेशन है। तो अब अगर हम इसकी बात करें तो ये तो बहुत सिंपल हो गया हमारे लिए, बिल्कुल सेम है। फर्स्ट इंक्रीज कर रहा है तो क्या हो रही है, एक्सेलरेशन हो रही है। फिर Time के साथ Velocity डिक्रीज कर रही है तो ये कर्व आपका शो कर रहा है रिटार्डेशन। और अब Time के साथ जो Velocity है वो कांस्टेंट हो गई है तो ये चीज़ क्या शो कर रही है आपकी, यूनिफॉर्म Motion। तो इस टाइप से आपको कोई भी शेप दी हो आप वहाँ पर देख सकते हो कि किस तरह से हमको इसको सॉल्व करना है। Thank you, that's all for this video.